हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। crackjeeneet में आप सभी का स्वागत है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Find the acceleration of a particle placed on a surface of earth at the equator due to the earth rotation. The radius of earth is 6400 kilometre and the time period of the revolution of earth about its axis is 24 hour. तो ये मान लेते हैं हमारे पास ये है अर्थ, और ये अर्थ ये इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है इस तरीके से, और ये जो, ये जो लाइन है मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ये लाइन, ये होगा इक्वेटर। कौन सा हो जाएगा? इक्वेटर। तो यहाँ पे, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है और ये ऑब्जेक्ट इस तरीके से घूम रहा है। इस ऑब्जेक्ट की, ये जो ऑब्जेक्ट है अर्थ के साथ साथ घूम रहा है। जब ये अर्थ के साथ साथ घूम रहा होगा तो इसके जो ओमेगा इस अर्थ का है वही ओमेगा से ये भी घूम रहा होगा, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट जो है ये भी ओमेगा, सेम ओमेगा से घूम रहा होगा, क्लियर। इस तरीके से मैंने इसको भी ओमेगा प्रोवाइड कर दिया, ये सेम ओमेगा से घूम रहा होगा। अब बात आती है कि आपसे पूछा गया है कि the radius of earth, time period of revolution of earth is this, पूछा क्या गया, find the acceleration of the particle placed on the surface of the earth. तो देखिए, क्योंकि हमारा जो अर्थ है वो कांस्टेंट ओमेगा से घूम रहा है, मतलब कि यूनिफॉर्म circular motion में घूम रहा है, यूनिफॉर्म circular motion में घूम रहा है। जब हमारा अर्थ यूनिफॉर्म circular motion में घूम रहा है, इसका मतलब ये हो गया कि इसके पास अल्फा की वैल्यू हो गई जीरो और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू इस ऑब्जेक्ट के लिए जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। अल्फा की वैल्यू भी जीरो, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू भी जीरो, क्लियर। अब देखिए, जब ये ऑब्जेक्ट circular पाथ पे घूम रहा होगा इस तरीके से, तो उस कंडीशन में इसके पास होगा ओनली ऑन सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन और वही नेट एक्सेलरेशन के बराबर होगा। अब सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होता है omega square into R. Omega की बात करें तो ओमेगा की वैल्यू आपको नहीं गिवन दे रखी, डायरेक्टली आपको टाइम पीरियड गिवन दे रखा है। तो और ओमेगा की वैल्यू आप लोगों को पता होना चाहिए, ओमेगा इज इक्वल टू होता है two pi by capital T. तो omega is equal to two pi और ये कैपिटल टी की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फोर आवर्स। आर के लिए हम लोग कितने लिखेंगे, सिक्सटी मिनट और ये सिक्सटी सेकेंड। ये बात आप लोगों को समझ आती है। चलिए चलिए अब हम बात करते हैं, ये तो हमारे पास ओमेगा हो गया और ओमेगा की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देता हूँ two pi by twenty four into sixty into sixty का whole square into R, that is the sixty four hundred kilometre. Kilometre को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया, टेन की पावर थ्री। तो ये हमारे पास सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन आ जाएगा और इसको जब हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू जाएगी, वो आएगी zero point zero three three metre per second square. आप इसको सॉल्व करके देखिएगा, इतनी वैल्यू आएगी। I hope आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching.